गुड बॉनिंग क्लास गुड बॉनिंग एब्रीवन नवस्टे रादे रादे सस्रीकाल कैसे आप सब लोग आई हो सब अच्छे होंगे तो देखे गाइज हम लाज्ट क्लास में आयो पेसी का एक क्लास कवर कर चुके हैं हाँ वीडियो की थोई लेंद ज्यादा है वह वज को देख विकष्ट रिक्ष वीडियो कुछ चालाया था कुछ है किसंवने में बताया था आपको यह पास साहिर क्या हूं धिसकित करें पलो लोग तरिकि से क्लास को लेंगे तिके तो आध हमारा यह सेड़कंड क्लस है अयो पीसी का हम तब क्लास में जो पारिटन हो चैसे अनल में नाम लिखना होता है उसहीं के हम बात करें थी उसके बाद हमें लिंह की साखा को कम से कम नमर मिले जिस साखा हूं के वल किर्यात्मा समुए डवल वन ए ट्रिपल वन ना हूं तब की बात हो रही है यह जब बोलोगा आएंगे तो बात पल्टे की थोड़ा है ठीक है तो नमरें का जो ओर होगा वो चैनल जाएगा अभी जो हम बात कर रहे हैं के वल स एक टूर हम करते हैं तो आइना है किस का नाम पहले के शका दो है तेन हैً तो किसका बात में किसका उसकी बात이면 लिखना है उसकी बात करेती टी तो क्वह अपने पड़न मैट हुआ नहीं सोल्ड़ो यह Cameron उसकी इनिकार है ठीक है आगे बढ़ते हैं कि जाइच चलिए चोथा नियम है नियम नमबर फॉर और इसके लिए पहले में एक्जामपिल दे रहा हूं उस एक्जामपिल को देखे समझा के बहां से नियम निकालूंगा जिससे आपको इदम क्रेशनल के लिए होगा चलिए तक जामपिल है हमा कि एच यह दूदू तो अगया है अगया है यहां लगाए यहां लगाए यहां लगाए लिए तो सबसे प्रवार काम होता है मुख्य करवल श्रंग लागा चेन बतलब जो सबसे लब्वी काम जाएं लागा होटा है चुन होता है हना पर हमें एक ही दीख रही है पॉक्स में बंद कर देंगे ट्रण उपंद बोक्स में बंद कर दें ठैक है इसके बाल मौफ यह बाद हम लोग जो गया है उनकी नबर कहती है ठक बिदर सस्लक्रण did हम इधर से करने गए तो एक दो तो पर लगी है साखा नम्रिंग है समय तो इस तरह की जह नुव से न सामने आएगी तो आयो पेसे ने कहा है कि आप numbering उस side से करें उस side से करें जो मतलब numbering साख है इधर सबी same number पे हो और समय नंबर फे हो तो उस case में numbering उधर से सही मानी गई है जो अंग्रेजी बड़मालग के किरम के साथ से पहले आता है कि अगर बोनों अगर हम बात करें तो हमारा बंदा है legally कि 3D लिखा जाता है भी ब्रोमो लिखना आना आपको भीसे दाहता है और यह हमारा क्लारो है का सी से लिखा जाता है इतना हम जानता तो जो अंग्रेजी बड़माला के हिसाफ से पहले आ रहा है नम्रिंग उसी की साइट से बैलिड है है ओके तो इससाब से नम्रिंग हमारा इंधर्सी के जाएगा एक दो तीन चार पाच बस इसी जो सने हमारी इसी जो से फसाइंगे तो ये नियम बजा दे आए पेस इने के सरसे कर लें डेलिस को बस इसी साफ से लिग देंगे अब नाम लिखने चलते हैं तो पैटरिंगा हमा है पहले आएगा नम्मर बर्स इसका 2 है दो दो ब्रॉमोट उसके बाद चार पर लगा है किलो रोग बहुर दो ब्रॉमो चार किलोows उसके बहुंत दरिंग नहीं है में कि चलत कर ले हैने हमें चलिए तिनियम क्या हो गया हमार रहे जब साखाएं दोनो सिरो पर समान नम्रिंग पर हो ठेके जब साखाएं दोनों सिरो पर समान नम्रिंग पर हो दोनों सिरो से समान नम्रिंग पर हो तव नम्रिंग उस साइड से करेंगे उस साइड से करेंगे करेंगे वो साइट से करेंगे जिस साइड की साख हर अंग्रे जी ह incarnate तब है देखेज जब साख हैं नवसक्ते समान नम्भेंग पर होता नम्च sz스가 रंगा दे साख serpentina अग्रेंजी बहुद रवावला प्रॉब कि पहले आया ठीक है तो आगने जी बड़ा हमाला किरम में ब्रोमो पहले आता है किलोरो बाद में आता है तो नमरी कि दर से परफेक्ट होगा हमारा ब्रोमो की साइट से ठीक है आगला कोसन लेते हैं सी का ऐसी कुछ CS 3 CS 2 CS 2 CS 2 CS 2 CS 3 यहां पर लगा मालीजी एफ और यहां लगा दिया मनेक CS 3 ठीक है तो सबसे लूबिक आपके पहले नाम जब दिने जाएंगे तो सबसे पहला काम होता है सबसे लंबिक कारवन्स लंखला का चैन तो सबसे लंबिकापना से लंगा वहीं 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 इसमें 7 कारवन है और 1, 2, 3, 4 ये 4 है नहीं लेनी है 7 पड़ी दबसे उसके बाद 1, 2, 3, 4, 5, 6 इसमें 6 है ये 1, 2, 3, 4 ये 4 वाली है और ये 6 वाली है और ये 7 वाली है तो यहाँ पे 3 कारवन सांगला बानने हैं घग कि एक चार कारण वाली एक है कारण वाली एक दो तीन चार पांच है ऐसे करें यह से एक बात है और एक हमारी यह साथ वाली तो सबसे जादा कावन किसमें हैं इस वाली कारण सब्सक्राण तो यह हमारी बनेगी मुख्य कारवन स्रंख्रा क्योंकि साथ कारवन वाली सबसे इसको हमने बॉक्स हमन्द कर दिया बॉक्स के बाहर जो भी हमें कुछ दीख रहा है यह सब साखा है यह मैथिल साखा है आपकी और यह जो एफ होता है फ्लॉरीन है फ्लॉरीन है इसका नाम फ्लॉरीन का प्रतीक है ठीक है और इसका नाम लिखायाता है आउपेसी में फ्लॉर लिखना है ठीक है शलिए इसके बार नम्री करते हैं तो नम्रीं ऊससाइट से करें तो यह था है English नम्र पर सब्सक्राइब तो नबरिंगा इनसे की रहा है एक आँगा तो तीन चार पांट है साथ अई आए से तो अब नाम लिखते हैं अब यहाँ पर एक स्याजर इजसाखा आई ए नाम अफ्लेड़ी अवं मह्रम के साथ से लिखाज दाएगा तो फिलोरो यह इस नोज्फसे से फिलोरोक प्र है यह मैथ थल क्लक्सटा कि पांचमा क कि उसके हमें अभी रिंग लेनी रहे हैं रिंग है यह नहीं फिर मुख्या का दूसर अंकला साथ है साथ के लिए हैप्ट कि उसके बाद बॉंड सिंगल है इन क्रियात्मसमू है नहीं तो उसका नाम नहीं आये तो दो फिलोरो पांच मैतिल हैप्टेन इस कार्वनियोगी का बांव है चले गए और यते हैं औहुएस ग्यादा थैंसपर पाल पी मस्तित सिए स्पесьरी ऑर शरीजाश हूं ह। आं अ थिस्टू ऐस्टू थी ऐस्टू शियर्च हुआयच ह। शियर्च सियर्च WiS 359 शी एस्टू आर थिए करद्टू प्वाकर्मतिते हैं अ सबसे लंबी कावज रगला एक दो तीन चार पांच छे साथ यह साथ वाली है एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ वाली एक सीधी है और साथ वाली एक यह है ठीक है उसके बाद इसके बाद है एक दो तीन चार पांच छे वाली एक, दो, तीन, चार, पांच, छे वाली, छे वाली भी दो हैं, साथ वाली भी दो हैं, एक, दो, तीन, चार, एक, चार वाली है, तो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, साथ, वाली है कि यह है, आप यह ले ले ले, ठीक है, दोनों से आपको इसी भी साखा ले सकते हैं क्योंकि आपके यहां से यह एक हाड़ कोस्ट में बनाया है इससे नीचे कोसन रहते हैं आपके यहां पर इतना साखा बनती नहीं है वैसे प्रसुरी इतने ज्यादा सब्सक्राइब बनती नहीं है ठिक तो यहीं है कि नमरिंग करने के लिए उधर से जाएंगे जिधर से नमर साखा और कम से कम मिले ती सब तीन साखा है हमारी इधर से तीन नमर पर साखा रही है इधर से दो नमर पर साखा रही है तो जिधर से साखा पहले आए नमरिंग उधर से ही करना है शालिए एक दो ह 근데 चार पांट छह साथ ये प्रिफेक्ट है उसके बाद मैथिल M से और ब्रोमो है तो अब पहले आएग़ टीन नमबर पिर तीन ब्रोम उसके वाद नाम मैथिल का है मैथिल दो है एक यह दो नमबर पहिए और एक पांच नम्बर पहले पांच नमबर फिला चोटा वाला पहले लिखाया था उसके वाद बाड़ा फिस से वलते न मपर नमर गएक लिखते हैं दो हैं दो के लिए आएगा डाई मैं यह क्योंकि सी i3 आपके दो है न एक दो पर लगा है रेका पांच पर लगा एक ठीक है दो के लिए डाई में यह रिंग बनी नहीं है मोखे गज़िसल अंकला साथ साथ के लिए फिए हैसा को बॉन सिंगल है इन किर्याओत को समुह मैं नाम छोड़ देजाय नौञे के अभ इसके बात कर लेते हैं हम लोग कुक्त को कि यहाब लेते हैं सब्सक्राइब छाइब अभू ठीक कि देख बस समान समुंग अगर एठ हो समान समुंगर एक तेसे करें एक सीह Ondbon Yeah लिए था ऎलैसे सीधर लिए तो मिलेक्ट अधारा शमानभंदा एक है तो उसी का नालम लिखते है َधिन चाहे तो लगा सकते आ है कि चिसा कर वाला कहीं पर ये ब्रॉम एक है तो हमने से ए मोनो अब रोम हूवे लिख सकते है लिख लिखते पहलो तो पांच यह तो यह टैक्सार है तो आएगा टेट्रा पांच है तो आएगा पेंटा है हैं तो आएगा हैक्सा साथ हैं तो हैप्टा ठीक है इस तरह से कुछ नाम होते हैं यह जायतर हम यूद्जों कर पाएंगे जायतर पिर ड्राइट बस यह तीन चलेंगे ज्यादा वाकितना आगे होता नहीं है इतनी जाएंगे नहीं लग भी जाएं तो लिखाद यार में साथ तक इससे बाहर जाएगा नहीं आठ के लिए आप लिए अपने चाहिए तो लिख सकते हैं आठ के लिए ओक्टा नो के लिए नो दसके लिए टैका ऐसा लिद्या आता है चलिए इसकी छोड़ी सब्सक्राइब अब देखिए अगरी नियम में बात करेंगे हम लोग दोगे प्रगार साम नियम नमर दे रहे हैं नियम बन टू-3-4 कुछ आपको श्रीज में याद निकाने हैं बस नियम बना दिया जो कुछ लोगारे बात निकलोस ये आ रहे हैं भान सामने कुछ प्रॉलम से बाहर आना है तो उसके लिए नियम बना रखा है ठीक है तो ओक आपने partieकते च Healing जिन में कावन कावन के बीच में सिंगल बॉन देखा था बस यहीं सावारिया था अब हम डावल वोन त्रिपल वोन को यहां पे सामिल करते हैं ठीक है नहीं से आपका यह CS 3 छ डावल वोन CS यह CS 2,CH BR, CS 2, CS 3 अच्छी करें यह की योगिक है इसका नाम हमें लिखना है तो सबसे पहला काम की होता हम अबरा सबसे पहला काम है सबसे वड़ी कारवन रंख लाव तो एक ही चमद रहे हमें बॉक्स में बंकर देंगे इसको और बॉक्स के बाहर जो भी है वो क्या है हमारा सब्सक्राइब यह सब्सक्राइब पता है इसको लिखा ज़रूरी नहीं है नाम इसका ब्रोम है तो नम्बरिंग इधर की प्रफेक्ट मानी आएगे देखिए जब डवल बॉंड या त्रिपल बॉंड आपका योगी के में आना शुरू हो जाए तो नम्बरिंग उस साइट से करेंगे जिधर से डवल बॉंड या त्रिपल बॉंड पहले आए डवल बॉंड या त्रिपल बॉंड जिधर से पहले आएगा नम्बरिंग उधर की ही बैरिड है उस केस में हम साखा को प्राइटी नहीं देंगे साखा को नम्बर कम मिले या ज्यादा मिले हमें वस्तौत को फोकस नहीं करना है हमें तो डवल बॉंड या त्रिपल बॉंड को देखना है जिधर से डवाले पहले आ जाए नमबर नमरिंग उधर सही की जानी है तो कि इधर से पहले आ रहाए हुई इधर से रहां एक बात और यहां पे मुख्य कारवन सरंगला उसी का चेहन करेंगे वही मुख्य कारवन संगला होगी जिसमें डवल वोन या त्रीपल वोन सब्सेजादा आए ठीक है आपकी मुख्य कारवन नशनगला अब उसी को कहेंगे जिसमें डवल वॉन या त्रीपल वन की संख्या ज्यादा हो जिसमें कि जादे साज दा उसके दंदर आ जाए है ठीक है इस पर हम आगे बात करेंगे ठीक है फिलाल हम यह बात कर लेते तो किस दो दो के बाद डबल वोंड है और इधर से आएंगे तो एक दो तीन चार पांच पांच के बाद है तो इधर से करने वाले चले गए वन टू ठीरे फोर फाइव सेब नाम पर लगिसका सागा सागा पांच पर लगी है पांच ब्रोम उसके बाद रिंग नहीं है मोईगा बवला साथ का रवल साथ के लिए हैं साथ के लिए हैं मतरत है चल पई नहीं इसके बाद आता अधा है कावन का उन के वीच्व सब distributor आ आप दिए दो और एक रहे तो सिंगल थे वह मैं लिकते आ रहे थे अब हमारे सिंगल के साथ साथ क्या या रगा रगा है डावल वान ध्वड ध्यान सुने जब सिंगल वोंट के साथ हमरा ताहा लोंड या त्रीपन आना शुरू हो जाये ठीक है उसकेस में हम लोग सिंगल बॉन का नाम नहीं लिखा जाता है उस समय डवल बॉन या त्रीपल बॉन का नाम ही लिखा जाता है सिंगल बॉन का नाम नहीं लिखते हैं ठेक है डवल बॉन या त्रीपल बॉन आ रहा है या दोनों या जाए एक साथ तो इनके नाम हमें दोनों के लिखने होते हैं है तो आपका डबल बॉर्ण का नाम क्या होना है इन है किसके बाद है अभ YOU हूं पच्चिक तो हम अच्छे लगा हम कुछ कहेंगे तीन के बाद है कुछ कहेंगे दो के बाद तो इस बाद से इस प्रोलम अदर इस्टिउशन से निकलने के लिए आप क्या करेंगे नंबर इंगे जिधर से करें उधर से देखो किस नंबर के बाद आ रहा है तो एक दो दो के बाद है तो इसका नंबर जो आएग डबल बॉन आ रहा है बस यह देखना होता है कि यहां पर क्या लिखेंगे नियम क्या बने गया जब डबल बॉन्ड या कि रीपल बॉन उपस्तित हो अब नम्रिंग वो साइट से कड़ते हैं वो साइट से कड़ते हैं जिधर से डबल बॉन्ड या कि रीपल बॉन्ड को कम से कम नम्र मिले नम्बर मिले और इस इस्तिती में कि नम्रिंग पर कोई बिचार नहीं किया जाता है मैं बहुत ज्यादा सब्सक्राइब यहां पर बहुत आसान सब्सक्राइब नहीं लिख रहा हूं ऐसे बड़ लिख रहा हूं इस थ्री सी एच डबल वॉन्ट सी एच सी एच टू सी ट्रीपल वॉन्ट सी सी एस थ्री यहां पर वाल लगे माल यहां आपका बिया चुले कि हां लाएते हैं सी ठीक है तो सबसे लबने कावन सरंगला यही एक है ले देके ठीक है नंबरिंगों साइट से करेंगे जिस साइट से डबल वॉन्ट यह त्रीपल वॉन्ट को कम सब्सक्रान नमर मिले ठीक डबल वाले को पहले मिल जाए नंबर यह त्रीपल वाले को पहले मिले किसी एक को मिल जाए कि कैसा ने देखना है उस केसमें कि हम डवल के साथ सुजाएं मतलब जिधर से पहले डवल या त्रीपल आ जाए नम्मरिंग उधर से इकने तो इधर से जाए न एक दो के बाद डुमांड मिला इधर से एक दो तीन टीन के बाद मिल रहा है आप साखा फोक नहीं करेंगे साखा पर विश्याल अप डवल वोओन यह त्रीपल मौन को यह देखिंगे दिखने इधर से तीन नम्मर प्याँ और इधर से दो नम्मर तो आप जिदर से कम नमर मिल रहा है डावल यह तरीपल बाण को नमबर इंग उधर से ही करनी है तो एक दो तीन चार पांच शेसाथ आठ अब इनको नमर जादे मिल लिया है या कम लिया जै नम्मर को इधर से करते तो क्लोर को कम नमर मिलता है तो नमर के बाद है तो कम नमर के दर से मिला डावल एट रिपल को इधर से यहीं परफेक्ट है हमाई नमरी चलिए अब नेमिंग के लिए बाद की फॉर्मॉला है किसका नम साखा का यता है उसा था यहां पर किसा जाएंगे तो कि या लाएगा भी लगा है चार पर चार शोरी है जार ब्रोमो के बाद सात किलोरो अब चार ब्रोमो सात किलोरो उसके बाद रेंग नहीं है बुक्र मोके काल संकला आठ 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 के लिए आएगा पॉक्ट उसके बाद कारवन के वीचे बॉन होते हैं यहां पर बॉन्ड भी और ट्रीपल बॉन भी अब सवाल यह उटता है वह नाम तो हमें डवरबन के लिखने होते हैं सिंगल बॉन का नाम नहीं लिखते हैं जब द औरहला पॉर्ण के नाम लिखे आते हैं अब सवाल यह उठता है कि डवल ऑन का नाम पहले लिखें यह तुट अग्र हम बात करें double bond की तो double bond को हिंदी में in लिखते हैं और English में e से लिखा जाता है in और triple bond को हिंदी में in लिखते हैं और English में by से लिखा जाता है in खेक है तो in को English में e से लिखा जाता है और in को English में by से लिखा जाता है तो अब अधिक यहां पहले आ रहा है यह पहले आएगा बाइपहल है कि इतरी पहले आएगा तो डबल वन का नाम पहले एक तो यहां लिखेंगे डावल वाण किस नमबर पर है दो नमबर के बाद है तो टू इन उसके बाद ट्रीपल वांड है पांच नमर के बाद पांच आइन यहां लेतने जाए का मैं वहां पे यह बस यह ऀाल में आप में यहांप है विडवल ओओंड ट्रीपल भूण के नाम एक साथ लिए डाने अब किसका पहले हैं किसको भाद में लेखे एक सी डबल वोन्ट सी दो रिकते हैं रिक चार हम उसके बाद सिंगल बॉर्ण है यह सिंगल वोन्ट सीयज टू सीयज टू कि असी तृपल वांड शी है उसके बाद है सी स्थेड़ी आप है क such यह थिम लगा दिया हमने बी और और हम लगा दिया सिच थिरी है है अ छलिया गई इस्कृ देखते हैं मα लेफोट उप्र हुट शुका है एं अफका देरे देरे अब का लेविल काफी उपड़ जा चुका है आपको पता ही नीचला अब तक लेविल काफी उपड़ तक जा चुका है है तो एक दो तीन चार पांच 6 7 8 उसके बाद 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 sorry 1 2 3 4 5 25 वाली मिल ऑच्पाट वाली मिल दी तो आठवाइए नुद ऑए लेंगे हम लोग क्योंकि यह वह है जी समय कारवन सभी आ जा रहे हैं सभी तो नहीं कहेंगे ऐसा क्रेंगे सब से जाद आएंगे ठिक वह व्यादर सक्षा शक्रावल रह जाएगा तो वह हाँ पेतना वो केसी यहां ने बने वाला है इसाफ से बने को देखेंगे जब पॉर्शन लगाये अपने और वकॉशन से करेंगे तो फिर अपने प्रक्टिस करेंगे तो उसमें बहुत नेंगे जो हमारे आयव पॉस्टन जो बॉड़ में कभी ने कभी पू या 311 को कम से कम नमबर मिले क्योंकि डबल भूर ए रिपल बॉन जब आते हैं तब हम साथाओ कि नम्भ पर कोई विचार नहीं करते हैं तो हम डवल मॉन ट्रीपल बॉन को देखते हैं तो आव नम्भी अम इधर से करने जाएंगे तो एक दो दो के बाट डबल बॉन है नमरि लगाए है यह वह संथी जिसमें डवल फोन पहले आ रहिए था अब यहां पे इस स्कोर्शन में इस्कोर्शन में प्रॉल्ब हुवगे डवल लोड विडिविक्स नम्बर के बाद है और त्रीपल मॉन दो होगी जिदर से साखा जो हमारी होती है उसका नाम अंगर्जी आप से पहले आए तो आप क्या वह हैं लगेगा सर बिलकुल वही कौन से यहां लगने वाला है जब आपका डवालगों त्रिपल वॉन में टाई हो जाए मैं नमबर इधर से दो नमबर पहें डवलगों इधर से है दो नमबर पर त्रिपल वॉन बैठा है तब डवलगों इधर वॉन में टाई हो रही है तो कि धर से करेंगे आप लोग अंगरे जी बड़माला वक्राम यहां पर अपनाएंगे तो उसाप से हमारा इन पहले आता है रो आईन बाद में आता है तो नमबरेंग इन की साइ से की जाएगी कि लिए रहे जब डवलगों ट्रिपल बांड दों तरफ से समान नमरिंग पर आएं समान नमर उनको मिल रहा हो तो उसकेस में नमरिंगां डवलगों की साइट से कड़ते हैं क्यों क्योंकि अंगरे जी बड़माला के साथ से इन पहले आता है और आईन बाद तो चार पर लगा है ब्रोमो का चार ब्रोमो का चार में फिल है मो क्यार अट में नम कर शकी नितों में सब्सक्राइए इसके बाद कारूड को गार कर सोदिग्वाइश उसके बाद के नाम मोंट कर देऊ tomorrow बॉल का उसके गर्एी मोद मौईबॉलर campus फॉलौ इस का नाम नहीं आएगा इस नाम खेल गई आप से लिए चले गए अब हम नहीं है यह पर डावलबॉर्ण ट्रेप्र अन्य कहाने देखिं उसको हमने समझे और पर सकते हमने वहां प्रीविव कैसे निकल ना या बहुत क्या नियम है बहुत हमने हैं इहां से सीखा है अब गा विं용 SP को लेने का। तो घरकर अब प्रत्र मसमों करेंगे मतलब ऐसे कार्भ नियोगी को के नाम लिखांगे जिसमें आमारे कर्यात्मस मोवे आएंगे ठीक है चली लेते हैं तो जब क्र्यात्मसमों आएगँ तो नमेरिंग हम किधर से करेंगे है किर्याक्ट मागे है ठीक हैं जब कि दियातमक समुट उपस्तित हों तर रॉयाव का कारवनिक योगिक हalgए अगर उसमें करियात्म समुट पेस्तित अंग अगर रॉया नमर रिंग तब नम्ब्रिंग उस साइड से करते हैं जिधर से किरियात्मक समू को किरियात्मक समू को कम से कम नम्मर मिले हैं जब किरियात्मक समू पस्तित हो तब नम्ब्रिंग उस साइड से करते हैं जिधर से किरियात्म समू को कम से कम नमबर मिले हैं ठीक है एक ओडर होता है ओडर यह है अगर किरियात्म समू है तो नमबरिंग किरियात्म समू की साइट से की जाएगी और किरियात्म समू अगर नहीं है तो डवल बॉन और त्रिपल बॉन की बारे में सोचना है तो नमबरि उधर से करेंगे जिए दर से डवल वोन्ट या ट्रीपल वोन्ट को नंबर कम से कम मिले और डावल बॉन ट्रीपलवोन नहीं है तब हमें साखाओ के साथ से सोचना है कि तब नंबर आपका साखाओ को पहले मिलना चाहें यह आपका ओरडर का मतलब आपका जू नंबरिंग है नम्रिंग का किरम है नमर्इंग को ओर है तो सबसे कम नमबर किर्यात्मय मिलना चाहिए उस केस में इनके में नहीं सुचा जाएगा चाहिएन को नमबर कम मिले या ज्यादा मिले कोई मतलब नहीं है कम से कम पे कौन रहे किरी आत्मक समू रहे और मालों किरी आत्मक समू नहीं है योगिक में है ही नहीं डवल बॉन ट्रिपल वोन आ रहे हैं तब नम्बरिंग उससाइट से करेंगे इधर से double bond को कम-से-कम नमबर मिले इसमें एक पॉइंट आसता है जब दोनों बंदे-दोनों साइट उससे समान नमबर पर आए तो नमबर यंग वहाँ कि साइट से करते हैं क्यों क्यों कि उसका नाम यह इन होता अंग्रिया जी ब्रमला को फोलो कर लेते हैं लोग उसी सा में याद रहेगा ठीक है और अगर मालों किर्यात में सम्हों भी नहीं है डावल बॉंड ट्रिपल बॉंड भी नहीं आ रहा है तब साखाओ के बारें बात हुए थी हमारी शुरुवात हमने बहीं से कर रहा था ठीक हां तो सबसे लंबीख संख्ल अलास सब्सेल बी कार्वन वो होगी जिसमें डवल ओण ट्रीपल ओउन वे र्यात्म सम जादे से जादे आये सूँ ठीक है फ़ाइघन पें कारवन कम भले ही कारवन कम ठीक है लेकिन यह करद बस बोल रहा हूं कि मतलभ जसमें डवेब हों ट आगे पात करें तो हम लोग बोही सबसे कावण संखलम करें जिसमें दौल बॉन ट्रिपल और क्रियात्माइक समुझ ज्यादे ज्यादा उपस्तित हो बहुत कारवन को ना कम हो लेकिन डवल वोन ट्रीपल वोन करियात्मा समूद ज्यादे से ज्यादा है उस्वाले सरंखला में तो उसी को हम कहद्य करेंगे मुख्य कारवन सरंखला ठोड़ा लेवी उपल लेगया हम फ़र्श्ट के साब चले गए अब चले बता दिया से बागे तो यहां इसी लोगों सब्टिकती नहीं है साथ दिखता है यहां पे 12345 मवांच है अब देखो यहींता देखो को संवेगा यह 1234 पांच 5 испनें झार रहे हैं और पांच ये भी है मैं और आ और या ये लूं अब एक ये भी है एक दो तीन तीन वाले भी है तीन वाली लो तो भे तीन वाली तो कारवन ही कम है बो लेंगे नहीं है पांच वाली ये फोकस करें तो पांच वाली एक ये है पांच वाली अगर ये वाली लें तो इसमें किरियात्म सम्मू नहीं आ रहा है तो नहीं लेंगे लेकिन आगर इसमिले सी लोग यह वाली सीधी इसे नहीं लेंगे क्योंकि इस वाली स्रंखला में इस रंखला पुदी कर दिखे रहे हैं इसमें क्यात्म संभू नहीं है मितल संभू इस बाहर आई होगी एक, दो, तेन, चार, पांच, पांच वाला ये भी है, लेकिन इसमें क्रियात्मसमू आया है, लेकिन अगर इस वाले को लेते, तो इसमें क्रियात्मसमू नहीं था, यहाँ पर इस से अलग हो रही है वो, डायेट होता है, इसमें तो कोई दिक्कत ना थी, ठीक है, तब तो आ सबसे लंबी कावन संगला लेनी है जिसमें डवल बॉंड ट्रिपल बॉंड और क्रियात्म समूद जाद इसे ज़्यादा उपस्तित हों बहले कारवन कम क्यों न रह जाएं ओके चलिए छली तो नमबर में इधर से हो नी है 12-45 वाइक कि यह सागा मश्रीं कर्याद में सबसे घराल है responsible हे पहचान अलगी होनी है अलकोहल है एलकॉल समुग अलगी पैचान है कि एक रात्मा समुग है एलकॉल और क्रयात्मा समुग अगर छोड़ दे जाए तो बाकि क्या बनेंगे हावाद लिए साखा तो साखा एक ब्रो मोह एर एक मैथिल है तो ब्रोमो का नाम पहले आना है तो तीन पर लगा है ब्रोमो तीन ब्रोमू, दो मैथिल, उसके बाद नाम नेमिंग होती है, रिंग की, रिंग है ही नहीं, उसके बाद मुख्यकावन सरंगला पांच कारवन है, पांच के लिए आता है, पैंट, फिर कारवन के बीचे बॉन्ड, सिंगल है, तो एन लिखा जाएगा, पैंटेन, उसके किरियात्म समुझ है, एलकोहल, और आयोपेसी में एलकोहल का नाम आता है, ओल, किस नम्मर पे लगा है, किरियात्म समुझ जैसे साखाओ की नेमिंग करते समय, वो किस कारवन पे लगे हैं, उस कारवन का नम्मर यहां पे लिखा जाता है, सेम उसी परिकार से किरियात्म पे बन औल तो थैन जो और तो थीन वो मुदो मेतल पैंटे न रहरे धीन वनोड अब देखो हमारी साखहा हो या कृवाव अगर नाम के आगे बन है तो बन हम हटा भी सकते हैं यह अधे शुड रहेगा अगर किसी के आगे बन नहीं है तो बन हम उसको समझेंगे ठीक हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं तेन ब्रोमो दो मैथिल यहाँ पर पैंटेन बन ओल तो बन हटा दो तो पैंटेन प्लस ओल फैंटेनल हुस् business नहीं प्लस ओल यह किसीज़ है एक नंमर के कारून पर लगा हे है अब देखी है हमारी यह आयोपीर से नियम हैं लगहाग क्वेट हो गए हैं मुश्लिब सभी नियम कर ली है मैंन यही नियम है हाइस्पिल के साथ से इंसे बाहर होता भी नहीं है कुछ ठीक है अब कुछ कोसनो देखते हैं हम लोग इस कופ सन और देखते हैं उसकर क्लास को खतम करेंगे और ब Fachis के लाग उगली आएंगे हमारी उसमें हम लेंगे मतलीं है लेड़ी करेंगे अपना लेविल जिसमें हमारे किर्यात्म समू के है क्योंकि इस तरह के घ्रकार मेंधे कौशंस तो पश्ट करम यह होता है लिए ऩी जय आ बढ़ी शाहदा वालोगे कहानी क्या होती है अगली समझाएंगाu फिलाल उससे पहले हम लोग और जो बाते हैं और जो आई पेसी नेमेंगे हम वो कावर करेंगे फिर अपनी प्रैक्टिस करेंगे उसके बाद लेके आएंगे लाश्ट में अपना ये जब आपकी एक से ज़्याद में सम्मू आना शुरू हो जाएं ठीक है पहले लिए प्रैक्टिस करने हैं चिछन को सीख लेते हैं के कोसन से लगा लेते हैं जब हमारे इदा माइंड में सेट हुजाएगा तब हम उसकी बात करेंगे तो हमें ज़्यादा ज़्यादे इंट्रे और यहां पर आगे हैं आपको सी एच अपर यहां पर आगे हैं आपको सी एच अपर एल्डी हैड समू है तो वो कार्वन सनंधरा लेंगे जिसमें एल्डी हाइड आए है तो आ रहा है अब देखे गई आपका जो एल्डी हाइड समू है यह हमारे कार्वाउसली समू आएगा इनके अपने अपने समू में कारवन होता है ठीक है तो इनका जो कारवन होता है इसे हम मुख्या कारवन संगला में लेते हैं मुख्या कारवन संगला में इसका कारवन लिया जाता है अगर इससे उपर की लेविल की बात करें तो कभी कभी कोस्टन हमारे ऐसे होते हैं कि हम चाहकर भी इसके कारवन को मुख्या कारवन संगला में नहीं ले पाते हैं लेकिन हम आपके इस लेविल की बात कर रहे हैं उस कारवक्स लिग अमल हो गया इनकी जो कारवन होते हैं ठीक है अगर आपके उन कोस्टन की बात कर रहे हैं जिन में एल्डि हाइड या कारवक्स लिक समू के कारवन को मुख्य कारवन संगला में लिया जाए तो इस समय हम ले सकते हैं छोड़ नहीं सकते क्योंकि अराम से लिया सकता है लेकिन वह जब केस आएगा तो उसमें चाहा कर वी आप लो इसके क कर रापका किर्यात में समू है तो नमरी करते हैं कारवन की एक दो तीन चार पाथ चैसाथ आठ्ञो नाम साखा दो साखा है हमारी एक 3 नमब्र पर यह एक आजय को साखा एक ही है चलिए तीन कोमा आर्ट पर नहीं है 3,8 – 3,5 ब्रोमो उसके बाद रिंग नहीं बन नान ही कारून के लिए अन सकते हैं और उसके बाद त्रिपल बॉन्ड आया है तो डबला सिंगल बॉन्ड का नाम नहीं लिखा जाए और lehyde का नाम क्या आथा है कि अंबर ऐखेर किर्यातमा समो के आगे नंबर रिखा एक नंबर लिखा है तो उसम हम झोल भी देते हैं , ठीक है , जायतर उसको छोड़ा जाता है पाँच अएन ओई अएन हो जये गई है अईनल जो अब कर अजिए अच्छे रहे है अगोसम लेते हैं थ्याइश 3 च्रीक्ति तू सी तू सियएश 2 थैस तू सिय 3 यह बिया क्यों है गोश्च पाचानी किया है और इसी कोस्ते हम लाश्ट करेंगे इसको तो सबसे लंबी काश्ट्ण ला यही बनेगी जिसमें हम क्रियात्म समुझ यह है उसका कारवन ले सकते हैं और नम्बरिंगे धसी होने वाली आपके तब सीख चुके हैं इसको वांड टू थिरी फॉर फाइव सेक्स बागी हैं आपके यह साखा तो ब्रोमो का नाम पहले आएगा पांच ब्रोमो थिरी पे है मैथिल पांच ब्रोमो थिरी मैथिल उसके बाद कारवंच है है सिंगल बॉन्ड एन और बन पर लगा है यह तो हैक्सिनल जाए गई बन छोड़ देंगे चलिए गई किलास को ही फिनिस करते हैं आई होप किलास आपको पसंद आया होगा किलास पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सकाइब करें ठीक है और आपका यह लाइक और सब्सकाइब ही हमारी एनरजी होता है अगर वीडियो आपका अच्छा लगता तो चैनल को आपर नियाज करेंगे ठिक है कि लाज के निए करते हैं जाहिन जाहिए भारत कि अो कि अ झाल झाल